मोची होते हैं, भिस्ती होते हैं, जोगी होते हैं, लाल बेंगी होते हैं, बटियारा होते हैं, मिरासी होते हैं, डफाली होते हैं, मुकेरी होते हैं, मदारी होते हैं, जुलाहा होते हैं, लंबाई होते हैं, बेजा होते हैं, बामनिया भी होते हैं, छिया होते हैं, लहरी होते हैं, हल्दर होते हैं, सिकदर होते हैं, कितनी ही जातिया मुझे लगता है कि जो भी तीन तलाक के पक्षमे बाते करते हैं, तीन तलाक की वकालत करते हैं, ये वोट बेंग भूखे लोग मुस्लिम बेटियों के साथ बहुत बड़ा अन्याय कर रहे हैं। अज़क कुछ लोगों को लगता है कि पर ये तीन तलाक से तो सिर्फ महिलाओ कोई बात हो रही है। तीन तलाक से जो नुक्सान होता है न, वो सिर्फ बेटियों को होता ऐसा नहीं है। उसका दाइरा उससे भी बड़ा है। आप सोचिए, बहुत ही अर्मानों के साथ बेटी को शादी करकर के ससुराल भेजा हो। और आण दस साल के बाद तीन तलाक कह करके उसको कोई निकाल दे, तो उस माबाप का क्या होगा, जिसके घर में बेटी वापिस आती है। उस भाई का क्या होगा, वो भाई, पिता, सब उस बेटी की चिंता में इतने दुखी हो जाते हैं। इसलिए तीन तलाक से सिरफ बेटियों को ही अन्याय होता है इतना नहीं, पूरे परिवार तबाह हो जाते हैं, माता, पिता, भाई, सब दुखी हो जाते हैं। और देखिए दुनिया के अनेक मुस्लिम बहुले देश, इसका इसलाम से समंध होता हैं। तो दुनिया का कोई मुस्लिम देश तीन तलाक खतम नहीं करता। मुस्लिम बहुले देश जहां पूरी तरह इसलाम राज्य है, वहां भी तीन तलाक बंद कर दिया है। मैं परसो हूँ, इजिप्ट में था, मिस्र में था, मिस्र में इजिप्ट में 90% से ज़्यादा सुनि मुस्लमान समा जाए। और इजिप्ट में आज से 80-90 साल पहले तीन तलाक की प्रधा को समाप्त कर दिया। हम से 90 साल पहले अगर तीन तलाक इसलाम का जरूरी अंग है, तो पाकिस्तान में क्यों नहीं होता भाई। अगर तीन तलाक इसलाम का जरूरी अंग है, तो इंडोनेशिया में क्यों नहीं होता। अगर तिन तलाग इसलाम का जरूरी अंग है तो कतर, जॉर्डन, सीरिया, बंगलादेश ये तो सारे मुस्लिम बस्ति वाले देश है वहाँ पर उनको मन क्यों कर दिया मैं समझता हूँ कि मुसल्मान बेटियों पर तीन तलाग का फंदा लटका कर कुछ लोग उन पर हमेशा अत्याचार करने की खुली छुट चाते है यही लोग तीन तलाग का समर्थन भी करते है और मैं जानता हूँ कि इसलिए ही मेरी मुस्लिम बेहने बेटियां मैं जब भी जहां जाता हूँ वो भाजपा के साथ कड़ी रहती है मोदी के साथ कड़ी रहती है कातियों भारत के मुसल्मान भाई बेहनों को भी यह समझना होगा कि कौन से राजनितिक दल उन्हें भड़का करके उनका फाइदा लेने के लिए उनको बरबात कर रहे हैं आजकल हम देख रहे हैं कि यूनिपॉर्म सिविल कोर्ड के नाम पर ऐसे लोगों को बढ़काने का काम हो रहा है आप मुझे बताईए एक घर में परिवार के एक सदसे के लिए एक कानून हो परिवार के दूसरे सदसे के लिए दूसरा कानून हो तो क्या वो गर चल पाएगा क्या कभी भी चल पाएगा क्या पिर ऐसी दोहरी व्यवस्ता से देश कैसे चल पाएगा हमें याद रखना है कि भारत के सम्विधान में भी नागरीकों के समान अधिकार की बात कही गई है साथियों ये लोग हम पर आरोप लगाते हैं लेकिन सच ये है कि यही लोग मुसल्मान मुसल्मान करते हैं अगर ये मुसल्मानों के सही माइने में हितेशी होते तो अधिकाउस परिवार मेरे मुसलिम भाई बहन शिक्षा में पीछे न रहते हैं रोजगार में पीछे न रहते हैं मुसिबत की जिन्दगी जीने के लिए मजबूत नहीं रहते हैं और सुप्रिम कोट ने बार बार कहा है सुप्रिम कोट डंडा मारती है कह रही है कॉमन सिविल कोट लाओ लेकिन ये वोट मेंक के भुखे लोग अजया मैं आपको एक गवार बात बताना चाहता हूं अगर आप हमारे मुसल्मान भाई बेनों के तरफ देखो गए और मैं देखता हूं कि जो हमारे पस्मंदा मुसल्मान भाई बेन है ये वोट मेंक की राजलिती करने वालों ने हमारे जो पसमंदा मुसल्मान भाई बेहन है उनका तो जीना भी मुश्किल करके रखा हुआ है वो तो तबाह हो गए उनको कोई फाइदा नहीं मिला है बेकस्ट में घुजरा करते हैं उनकी आवाज सुनने के लिए कोई तयार नहीं है उनके ही धर्म के एक वर्ग ने पसमंदा मुसल्मानों का इतना सोषण किया है लेकिन इसको उपर कभी देश में चर्चा नहीं हुई जो पसमंदा मुसल्मान है उन्हें आज भी बराबरी का हक नहीं मिलता उन्हें नीचा और अचूत समझा जाता है इसी समाज में मैं मुसल्मान समाज की बात कर रहा हूँ मुसल्मान भाईयों में जो हमारे पसमंदा भाई बेहन है जो पिछडे हुए हैं मैं उनकी बात करता हूँ पसमंदा मुसल्मान मोची होते हैं विस्ती होते हैं जोगी होते हैं लाल बेंगी होते हैं होते हैं मदारी होते हैं जुलाहा होते हैं लंबाई होते हैं बेजा होते हैं बामनिया भी होते हैं छीया होते हैं लहरी होते हैं हलदर होते हैं सिकदर होते हैं कितनी ही जातिया ये सब इतने पिछड़े रहे हैं इनके साथ इतना भेदभाव हुआ है भाईयों भेनों इस भेदभाव का नुक्सान उनकी कई वीडियों को भुगतना पड़ा लेकिन भाजपा देश के हर नागरिक के लिए सबका साथ सबका विकात की भावना से काम कर रही है आईश्मान भारत योजना ने उन्हें भी स्वास्त सुविदा का हक दिया है पीए मावास योजना के तहर उन्हें भी अपना पका घर मिल रहा है बीजेपी के कायर करता जब इन तत्यों वर तरकों के साथ मुसल्मान भाई बेहनों के पास जाएंगे तो उन्हें जादा बहतर तरीके से समझाएंगे और उनका ब्रह्म भी दूर होगा और इसलिए आपने जो सवाल मुझे बहन जी पूछा है बड़े विश्वास के साथ जाएंगे और उनके सुख दुख दूर करने के में उनकी कठिनाईयों को दूर करने में एक कार करता के नाते समानता का भाव से आप प्रयास किजिए जरूर वो आपकी बात मानेंगे समझेंगे भी आईए अगला सवाल पूछते हैं शी से अबढ में जरू को दूर करने में प्रयास करेंगे में तंकी कि बाही करने जर जरूर करने हैं यह करने आपकी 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 बाही आपकी है